सही तरीके से समझा जाए ना तो इसमें नुकसान किसका हुआ? कि इतना बड़ा कंस्ट्रक्शन कैसे संभव हो पाया? या एजुकेशनल इंस्टीट्यूट बनाते ताकि देश में शिक्षा का प्रसार भी तेजी से बढ़े। जिन्होंने एक सपना बनाया था कि मुझे घर लेना है, अच्छा घर अपने माता पिता को देना है। This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchise showroom pan India. नमस्कार दोस्तों, noida का twin tower जो ध्वस्त कर दिया गया है ये इस समय बहुत अधिक चर्चा में है। इसके पीछे कारण क्या है, इस बात को समझना बहुत जरूरी है। 28 अगस्त 2022 को सुप्रीम court ऑफ इंडिया का जो जजमेंट है उसके अनुसार 3700 किलोग्राम एक्सप्लोसिव लगा के 20 करोड़ की लागत में इस 40 मंजिला टावर को सुपुर्द खाक कर दिया गया, मतलब ज़मीन में दफन कर दिया गया, एक तरह से इसको ख़त्म कर दिया गया। इसके पीछे कारण क्या है, इसमें आपको एक बात को बहुत अच्छे से समझना होगा कि सुप्रीम court ऑफ इंडिया का जो भी निर्णय है वो सर्वोपरि है और हमारे देश का हर व्यक्ति उसका सम्मान करता है। लेकिन एक स्टडी अगर देखा जाए, 2005 में एक प्लान पास हुआ जिसमें कहा गया कि चौदह टावर बनाए जाएंगे, टोटल 550 फ्लैट होंगे। फिर उसमें अमेंडमेंट हुआ कि 15 टावर बनाए जाएंगे। 2009 में कहा कि भाई दो टावर का कंस्ट्रक्शन करेंगे, 24 फ्लोर तक बनाया जाएगा। लेकिन उसके बाद वो कंस्ट्रक्शन 40 फ्लोर तक पहुंच गया और दोनों टावर के बीच की दूरी भी जितनी नियमित नियम के अनुसार होनी चाहिए वो नहीं थी। उसके बाद में रेजिडेंशियल वेलफेयर एसोसिएशन के सदस्यों ने इलाहाबाद court में एक याचिका दायर की कि भाई यहाँ पर जो ये कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है एक तरह से इलीगल है, क्योंकि हमें जब यहाँ पर फ्लैट अलॉट किए गए थे तो हमें बताया गया था कि हमारा ग्रीन एरिया होगा और यहाँ पर एक इलीगल कंस्ट्रक्शन चल रहा है। सुप्रीम court ने कहा, एक जजमेंट दिया कि इसको डेमोलिश कर दो, इसको ख़त्म करो। लेकिन जो supertech जो ऑर्गेनाइजेशन जो कंपनी है वो चली गई सुप्रीम court ऑफ इंडिया में और सुप्रीम court ऑफ इंडिया में जजमेंट आया, उस जजमेंट के हिसाब से इस टावर को ध्वस्त करना था अगले तीन महीने में। लेकिन अगर सारी समस्याओं को देखा जाए, सारी चीज़ों को देखा जाए तो ये बात रही कि सुप्रीम court का निर्णय हमेशा सर्वोपरि होता है। लेकिन अगर सही तरीके से समझा जाए ना तो इसमें नुकसान किसका हुआ? सरकार का, बिल्डर का, उस इन्वेस्टर का जिसने वहाँ पैसा निवेश किया था, उन लोगों का जो सोसाइटी में पहले से रह रहे हैं, या उन लोगों का जिन्होंने एक सपना बनाया था कि मुझे घर लेना है, अच्छा घर अपने माता पिता को देना है, या माता पिता ने सपना बनाया था कि मेरे बेटे की शादी होगी, मेरी बेटी की शादी होगी, उसके लिए हम एक नए फ्लैट में अपनी बहू को लाएंगे या अपने बेटे की शादी वहाँ पर करेंगे, बेटी की शादी करेंगे, या कोई ऐसा फंक्शन जिन्होंने प्लान किया था कि हमारा घर बहुत अच्छा होगा, रिटायरमेंट बहुत अच्छा होगा। सुप्रीम court ने एक डायरेक्शन दी कि ये जो building है अगले तीन महीने में इसको डिमोलिश करो और वहाँ के जितने लोगों ने भी फ्लैट बुक किए थे 12% इंटरेस्ट के साथ उनका पैसा वापस करो, दो करोड़ रुपए R W A residential welfare association को पे करो जिन्होंने वो केस किया। सत्रह साल का समय लगा इस केस को चलते चलते और सॉल्व होने में। मेरा प्रश्न ये है कि इतना बड़ा कंस्ट्रक्शन कैसे संभव हो पाया? क्या noida अथॉरिटी को नहीं पता था? क्या वहां के अधिकारियों को नहीं पता था? क्या बिल्डर को नहीं पता था? या वहां के रहने वाले लोगों को नहीं पता था?
दोस्तों, क्या केंद्र सरकार को नहीं पता था? सभी को ये पता था कि ये कंस्ट्रक्शन एक तरह से इलीगल है, लेकिन हमारे देश में भ्रष्टाचार इतनी चरम सीमा तक पहुंच चुका है जहां एक एक अप्रूवल लेने में, एक आम आदमी को एक पानी का कनेक्शन लेने में, एक बिजली का कनेक्शन लेने में एक आम आदमी को घोड़े खोल देने पड़ते हैं। वहीं पर एक बिल्डर, जितने भी डिपार्टमेंट, जितनी भी अथॉरिटी है, पचास से ज़्यादा अप्रूवल लगते हैं, पचास से ज़्यादा सर्टिफिकेशंस होते हैं, लाइसेंसिंग होती हैं, वो सारे अप्रूवल लेके उसने कंस्ट्रक्शन शुरू कर दिया। इलाहाबाद court में केस चलता रहा, उसके बाद भी कंस्ट्रक्शन चलता रहा। लोगों को उम्मीद रही कि हमें फ्लैट मिलेगा, कुछ लोगों को उम्मीद रही कि हमें ग्रीन एरिया मिलेगा, और बाद में उसको ध्वस्त कर देने की ओपिनियन, जजमेंट जो है वो सरकार ने दिया, सुप्रीम court ऑफ इंडिया ने दिया। इसमें नुकसान किसका हुआ ये समझना बहुत ज़रूरी है। और जब पब्लिक से बहुत सारे ओपिनियन लिए गए ना, आज आप सोशल मीडिया पर देखेंगे ना, पब्लिक के ओपिनियन भरे पड़े हैं। कुछ लोगों ने वहाँ पर लिखा कि सर इतनी बड़ी building बनाई थी, सात सौ से आठ सौ करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट वहाँ लग चुका है, इतना इंफ्रास्ट्रक्चर लग चुका है, तो इस सात सौ आठ सौ करोड़ के इन्वेस्टमेंट को ख़त्म करने से अच्छा तो government वहाँ पर एक हॉस्पिटल बना देती, अच्छा सा वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज़ के साथ। अगर नॉर्म्स के अनुसार चालीस मंजिला इमारत बनाना संभव नहीं था तो चौदह मंजिला ही कर देते, एक्स्ट्रा जो फ्लैट थे ऊपर के ख़त्म कर देते, एक्स्ट्रा फ्लोर्स ख़त्म करके वहाँ पर कोई अच्छा सा हॉस्पिटल बनाते या एजुकेशनल इंस्टीट्यूट बनाते, ताकि देश में शिक्षा का प्रसार भी तेज़ी से बढ़ सकता, या government को ऐसा डिपार्टमेंट डेवलप करता जहाँ से आगे हम जनता की सेवा कर सकें, उनको मदद कर सकें। प्रश्न ये है कि जिन लोगों ने वहाँ पर फ्लैट बुक किया था उनके सपने भी अधूरे रह गए। दोस्तों, बारह परसेंट इंटरेस्ट देने से सत्रह साल का मुआवजा कभी भी वापस नहीं मिल सकता, क्योंकि हो सकता है कि परिवार में एक व्यक्ति ने सोचा होगा मेरे माता पिता रिटायर हो गए, अब मैं उनको अच्छे से फ्लैट में रखूंगा। हो सकता है कि हमारे परिवार के नए बच्चे का जन्म उस नए फ्लैट में होगा। हो सकता है कि मेरा बच्चा अब जो जॉब कर रहा है वो noida में जॉब कर रहा है, तो उसको रहने के लिए भी noida में फ्लैट दूंगा। सत्रह साल का भरपाई कौन करेगा? क्योंकि कुछ ऐसे परिवार भी होंगे जिनके मुखिया या उनके सदस्य एक निश्चित समय आयु के बाद उनकी डेथ हो गई होगी। बहुत सारे बुजुर्ग ऐसे होंगे जिनकी मृत्यु हो चुकी होगी, तो सत्रह साल की भरपाई कभी नहीं की जा सकती। हाँ, ये बात अलग है कि कुछ लोगों का ओपिनियन हॉस्पिटल बन जाए, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट बन जाए, government डिपार्टमेंट बन जाए, या कोई भी ऐसी फैसिलिटी है जिससे हम जनता की मदद कर सकें। मेरा आपसे प्रश्न है कि इस भ्रष्टाचार के जिम्मेदार कौन हैं? क्योंकि noida अथॉरिटी को ये पता था कि इंस्ट्रक्शन इलीगल हो रहा है, तो इतने सारे अप्रूवल्स कैसे हो गए, इतनी सारी लाइसेंसिंग कैसे मिल गई, इतने सारे जो नॉर्म्स थे वो कैसे पूरे हो गए, और बाद में कैसे पता लगा कि नॉर्म को पूरा नहीं किया जा रहा है। अब मैं आपसे पूछता हूं, आप कमेंट बॉक्स में लिखकर ये बताएं कि क्या और बेहतर ऑप्शन हो सकती थी इस building को ढहाने की अलावा, या क्या ऐसा किया जाना चाहिए था कि हमारे देश में ऐसे नॉर्म्स बने ही ना जिनको आसानी से ब्रेक किया जा सके। दूसरा, सुप्रीम court ने जजमेंट दिया, वो इस बात को आधार पर लेकर दिया कि यदि आज हमने इस building को डेमोलिश नहीं किया तो भविष्य में ऐसी संभावनाएं होंगी कि बहुत सारे बिल्डर्स अपनी मनमानी करके, इस तरह से सेटिंग्स करके, इस तरह से अप्रूवल्स करके कंस्ट्रक्शन कर देंगे और ऐसे तो कानून की कोई वैल्यू नहीं रह जाएगी। इसीलिए ज़रूरत है एक आम आदमी के कानून के संरक्षण की।
सरकार को भी पता था कि इसका यूटिलाइजेशन किसी और तरीके से भी किया जा सकता है, पर ये सरकार का निर्णय है और हमारे लिए सर्वोपरि है। आप क्या मानते हैं वो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं, ताकि हम भी ये समझ पाएँ कि लोग क्या चाहते हैं कि इसका क्या-क्या हो सकता था। फ्रेंड्स, यदि आपके मन में बिजनेस से रिलेटेड कोई भी प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।